हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो? I hope बहुत अच्छे होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class nine chapter number five introduction to Euclid geometry. अब जैसा कि आपको चैप्टर के नाम से ही दिख रहा है Euclid Geometry, ये यूक्लिड क्या है? एक मैथमेटिशियन था जिसने ज्योमेट्री से रिलेटेड कुछ डेफिनेशंस, कुछ एक्सियम्स और कुछ पोस्टुलेट्स दिए थे। अब ये एक्सियम्स और पोस्टुलेट्स क्या होते हैं? कुछ थ्योरी, कुछ सिद्धांत बनाए थे, कुछ लॉज, कुछ कानून बनाए हैं हमारी ज्योमेट्री से रिलेटेड, उनको हमें अच्छे से डिस्कस करना है भाई। उन पॉइंट्स को हमें अच्छे से समझना है जो कि हमारे पूरे मैथमेटिक्स के अंदर यूटिलाइज होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं भाई यूक्लिड की डेफिनेशंस जो थी वो हमारे पास ये दे रखी है सात पॉइंट। अब इनको आप डायरेक्टली पढ़ोगे ना तो बहुत कम बच्चे हैं जो कि सारे पॉइंट्स को समझ पाएंगे। अब मैं इनको बारी बारी विद एग्जांपल समझाता जाऊंगा और इनको बिल्कुल आसान भाषा में, आसान लैंग्वेज में आपको एक्सप्लेन करूंगा। ध्यान से सुनना बस। सबसे पहला पॉइंट क्या है यहां पे, a point is that which has no part. अब पॉइंट का आपको पता है, ये हमारा क्या हो गया, एक पॉइंट हो गया, इसका कोई भी पार्ट नहीं होता है, मतलब इसको हम फर्दर ब्रेक नहीं कर सकते हैं। सिंपल सी बात उसने फर्स्ट पॉइंट में कही है। सेकंड पॉइंट क्या है, a line is breathless length. मतलब अगर कोई आप एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो उसकी लेंथ तो होती है, लेंथ तो कंसीडर की जाती है, बस उसकी मोटाई जो होती है ना, ब्रेड्थ जो है, वो आपकी काउंट कभी भी नहीं की जाती है। Second point clear. Third पे चलते हैं, the ends of a line are points. कोई भी हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं ना तो उसके जो एंड होते हैं, यहां पे ये एंड हो रही है, एक इधर एंड हो रही है, तो ये दोनों के दोनों हमेशा क्या कंसीडर किए जाते हैं, दो पॉइंट कंसीडर किए जाते हैं। क्लियर? आगे चलें, नेक्स्ट देखते हैं। A straight line is a line which lies evenly with the points on itself. अब क्या कहा है उसने, बिल्कुल यही बात रिपीट की है कि अगर कोई हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं ना तो उसके जो एंडिंग पॉइंट होते हैं वो उस लाइन के ऊपर ही लाई करते हैं, उसके ऊपर ही एग्जिस्ट करते हैं। बिल्कुल क्लियर बात है भाई, ये तो आसान सी बात है कि जो हमारे एंड पॉइंट होंगे ना वो हमेशा इस लाइन के ऊपर ही लाई करेंगे। ठीक है, आगे चलो। A surface is that which has length and breadth only. कोई भी एक सरफेस होता है ना, जैसे मान लो हमारा एक पेज है भाई, इस प्रकार से ऐसे ही होता है, रेक्टेंगल हो गई, स्क्वायर हो गया, या फिर कोई और शेप हो गई, उसके अंदर हमारी क्या होती है भाई, सरफेस के अंदर लेंथ और ब्रेड्थ, ये दो चीजें आपको देखने को मिलेंगी और कुछ भी चीज आपको देखने को नहीं मिलती है। आगे चलेंगे, the edges of a surface are lines. जो हमारा सरफेस होता है ना और उसकी एज होती है, एज मतलब किनारे। अब यहां पे ध्यान से देखो, इसके चारों तरफ कौन कौन सी एजेस हैं, एक तो ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है। ये चारों के चारों क्या होंगी बच्चों, एक स्ट्रेट लाइन होंगी। क्लियर? बिल्कुल आसान बात है। लास्ट पॉइंट देखते हैं क्या है, a plane surface is a surface which lies evenly with the straight line on itself.
वही बात आ गई, उसने क्या कहा है, अगर मान लो आपका कोई प्लेन सरफेस है ना और उसके एंड पे हमारी क्या होंगी, स्ट्रेट लाइंस होंगी, तो वो स्ट्रेट लाइंस इस सरफेस के अंदर ही काउंट की जाती हैं, ना कि उनको हम अलग से मानते हैं। अब ये पूरा सरफेस है, ठीक है। अब लेंथ और ब्रेड्थ लेते हैं बच्चों, तो लेंथ के अंदर मान लो हम यहां से लेके यहां तक हमारी क्या होगी, लेंथ। तो ये जो लाइन है ना स्ट्रेट लाइन, ये इस सरफेस के अंदर ही काउंट की जाती है। सारे पॉइंट क्लियर हो गए, डेफिनेशंस क्लियर हो गई। अब बात चलती है हमारी ऑक्सियम्स की, जो हमारे यूक्लिड ने दे रखे हैं। देखो क्या है, आसान से है, ध्यान से समझना। Things which are equal to the same things are equal to one another. क्या कहा है उसने, अगर मान लो आपके पास कोई भी एक चीज है ए, वो अगर मान लो बी के इक्वल है, ऐसे ही ए मान लो किसी अनदर चीज सी के इक्वल है, तो हम कह सकते हैं कि जो ये दो अदर टर्म है ना, तो वो भी आपस में क्या होंगी, इक्वल होंगी, बी इक्वल टू सी होगा। बस ये चीज कह रखी है, समझ में आई बात। ए इक्वल टू बी है, ए इक्वल टू सी है, तो हमारा बी इक्वल टू सी भी कहलाएगा। क्लियर? आगे चलेंगे। If equals are added to the equals the wholes are equal. क्या कहा है, मान लो आपके पास x इक्वल टू वाई दे दिया बच्चों, मैंने क्या किया, यहां पे दो वैल्यू ऐड कर दी, इधर भी टू ऐड कर दिया, इधर भी टू ऐड कर दिया, इक्वल वैल्यू ऐड कर दी दोनों साइड, इक्वल वैल्यू ऐड कर दी मैंने दो इक्वल्स में, तो हमारा जो फाइनल रिजल्ट आएगा ना वो भी हमेशा इक्वल ही रहेगा। आसान सी बात है भाई, हम करते भी हैं क्वेश्चंस में, कोई चीज ऐड करनी हो तो लेफ्ट और राइट साइड दोनों सेम चीज ऐड कर देते हैं, तो रिजल्ट पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है, सेम ही चीज रहती है। आगे चलते हैं। If equals are subtracted from equals the remainders are equal. Same ऐसे ही बात है, अगर मान लो कोई दो टर्म हमारे पास इक्वल है, जैसे a इक्वल टू बी है बच्चों, दोनों साइड से मान लो मैंने यहां से थ्री सब्ट्रैक्ट कर दिया, इधर से भी थ्री सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो जो फाइनल रिजल्ट आएगा वो भी हमेशा क्या आएगा बच्चों, इक्वल ही आएगा। जो रिजल्ट बचेगा, जो रिमाइंडर बचेगा, वो भी हमेशा इक्वल ही होगा। आगे चलेंगे। Things which coincide with one another are equal to one another. अगर एक चीज दूसरी चीज को कोइंसाइड कर देती है, उसको ढक लेती है पूर्ण रूप से, तो वो दोनों चीजें इक्वल होती हैं, एक दूसरे के ऊपर लाई करती हैं। तो देखो कैसे, मान लो बच्चों मैंने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दी, ये कर दी, ठीक है, एक और लाइन ड्रॉ कर दी मैंने, ये कर दी भाई येलो कलर से, इस प्रकार से। जहां तक इसकी लेंथ थी व्हाइट वाली की, वैसी ही मैंने एक येलो लाइन ड्रॉ कर दी, दोनों एक दूसरे के ऊपर कोइंसाइड कर रही हैं। थोड़ा सा मैंने विजिबिलिटी के लिए अलग अलग दिखा रखी है, तो इसका मतलब दोनों क्या कहलाएंगी, स्ट्रेट लाइन कहलाएंगी और दोनों इक्वल इन लेंथ होंगी। दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो हमने क्या कर लिया बच्चों, एक स्क्वायर ड्रॉ कर लिया, ये कर लिया। अब मैंने क्या किया, एक और येलो कलर का स्क्वायर इसके ऊपर रख दिया और बिल्कुल इसकी एजिस जो है ना, एज के ऊपर ही एज आ गई, येलो वाले की व्हाइट वाले के ऊपर बिल्कुल सेम टू सेम आ गई। तो हम कह सकते हैं कि येलो और व्हाइट वाला जो स्क्वायर है वो दोनों इक्वल है, उनकी इक्वल डायमेंशंस है। क्लियर बात, समझ में आ गई बात? आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्या कहा है, the whole is greater than the part. जो होल होता है ना, होल मतलब एक पूर्ण पोर्शन जो होता है वो एक छोटे से टुकड़े से ज्यादा होता है। देखो कैसे, मान लो भाई एक स्ट्रेट लाइन है, ये रही, मैंने क्या किया, इसके पोर्शन बना दिए छोटे छोटे ऐसे करके, और ये ऐसे मैंने पांच पोर्शन बना दिए। अब इसमें से मैंने क्या किया, एक छोटा सा पोर्शन उठाया, ये वाला, ये वाला पोर्शन उठा के यहां रख लिया। तो भाई जो हमारी पूरी की पूरी स्ट्रेट लाइन थी वो हमेशा इस पोर्शन से क्या होगी, बड़ी होगी। और एग्जांपल ले लेते हैं, मान लो बच्चों आपके पास एक रुपया है, उसको मैंने ब्रेक कर दिया 25 पैसे 25 पैसे इस प्रकार से, चार पोर्शन में मैंने इस एक रुपए को ब्रेक कर दिया। तो भाई ये जो हमारे 25 25 25 पैसे हैं वो हमेशा एक रुपए से छोटे होंगे, या फिर एक रुपया हमेशा इन पार्ट से, इन छोटी छोटी वैल्यू से ग्रेटर होगा। ये चीज कह रखी है, ठीक है। आगे चलते हैं। Things which are double of the same things are equal to one another. अब एग्जांपल समझो, मान लो मैंने यहां पे a इक्वल टू बी ले लिया भाई, और दोनों को मैंने डबल कर दिया, यहां पे टू ए कर दिया, इसको भी डबल कर दिया, तो ये हमेशा वैल्यू क्या रहेंगी, हमेशा इक्वल ही रहेंगी। और देख लेते हैं, मान लो मैंने a इक्वल टू बी लिख दिया और b इक्वल टू सी कर दिया, मैंने क्या किया, b को डबल कर दिया, यहां पे भी डबल कर दूंगा। ऐसे ही मैंने क्या किया, c को डबल कर दिया और यहां पे मैंने लिख दिया था a इक्वल टू सी, तो अगर c डबल होगा तो हमारा a भी अपने आप क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। ठीक है, ये चीज ना समझ में आई हो तो बस यहां पे आ जाओ। अगर दो चीजें इक्वल हैं, अगर उनको हम डबल कर लेते हैं तो वो फिर भी इक्वल रहते हैं। ऐसे ही यहां पे दे रखा है, अगर कोई दो चीजें हमारे पास इक्वल है, मान लो x इक्वल टू वाई है, अगर मैं x का हाफ कर देता हूं और y का हाफ कर देता हूं तो फाइनल जो रिजल्ट रहेगा वो भी हमेशा क्या रहेगा, इक्वल ही रहेगा। इस बात से समझ लेना, ठीक है। समझ में आ गए सारे के सारे ऑब्जर्वेशंस। अब लास्ट बात आती है हमारे फाइव पोस्टुलेट्स की, वो भी देख लेते हैं भाई वो क्या है। फर्स्ट पोस्टुलेट क्या है, a straight line may be drawn from one point to the another point. अब मान लो आपने दो पॉइंट ले लेने हैं भाई, एक ये पॉइंट ले लिया भाई हमने, एक पॉइंट ये ले लिया।
अगर मैं इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच में एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो वो हमारी क्या होती है कि स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होती है। ठीक है, इन दोनों पॉइंट से पास होने वाली लाइन क्या कहलाएगी, स्ट्रेट लाइन कहलाएगी। अब आपके माइंड में उल्टे सुलटे भी ख्याल आ रहे होंगे कि सर मैं इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में एक लाइन है, ऐसे भी तो ड्रा, ड्रॉ कर सकता हूं, ये तो एक लाइन नहीं हुई। बट बेटा ये लाइन नहीं है, ये क्या है, कर्व है। ठीक है, तो स्ट्रेट लाइन अगर ड्रॉ करेंगे ना तो वो दो पॉइंट्स के बीच में ही ड्रॉ की जाती है। क्लियर बात? आगे चलते हैं। A terminated line can be produced indefinitely. अगर मान लो यहां पे बात करें एक टर्मिनेटेड लाइन की, टर्मिनेटेड लाइन का मतलब क्या होगा भाई, यहां पे ये पॉइंट होगा और यहां पे ये पॉइंट होगा, ये टर्मिनेटेड लाइन हो गई, रुकी हुई। इसको अगर मुझे प्रोड्यूस करना हो, आगे बढ़ाना हो, तो मैं इसको कहीं तक भी बढ़ा सकता हूं, इनफाइनाइट लॉन्ग डिस्टेंस तक इंक्रीज कर सकता हूं इस प्रकार से। कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, कहीं तक भी इंक्रीज कर लो। बस ये चीज कह रखी है कि एक टर्मिनेटेड लाइन को हम कितनी भी लंबी इंक्रीज कर सकते हैं। चलो भाई नेक्स्ट पोस्टुलेट क्या है, a circle can be drawn with any centre and any radius. हम भी कोई भी एक सेंटर मान के किसी भी रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। बिल्कुल पता है भाई, मान लो मेरा दिल कर रहा है सर ये सेंटर मान के और वन रेडियस मान के मैंने एक सर्कल ड्रॉ कर लेना, तो इस प्रकार से सर्कल ड्रॉ कर लिया। सर मुझे यहाँ पे सेंटर ठीक नहीं लग रहा, मुझे यहाँ पे सेंटर मानूंगा और मैं अब टू यहाँ पे सेंटीमीटर रेडियस का सर्कल ड्रॉ करना चाहता हूं, तो भाई टू सेंटीमीटर का भी ड्रॉ कर सकते हैं, कोई थ्री सेंटीमीटर का भी कर सकता है। कहीं पे भी सरफेस पे कहीं पे भी पॉइंट मान के हम किसी भी रेडियस का सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। बस थी ना आसान सी बात। आगे चलेंगे। All right angles are equal to one another. जो राइट एंगल होते हैं ना, देखो मान लो मैंने एक राइट एंगल ऐसे बना दिया, ये कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का। अब ऐसे ही मैंने यहां पे 90 डिग्री एंगल बना दिया। अब ऐसा तो नहीं है कि ये अलग एंगल है ये अलग एंगल है, है तो दोनों की वैल्यू सेम ही। तो जितने भी राइट एंगल होंगे ना वो सारे के सारे हमेशा क्या होंगे, इक्वल ही होंगे एक दूसरे के। ठीक है, कोई भी एंगल हो वो तो सारे पे ही लागू होता है, बट यहाँ पे स्पेशली एक राइट एंगल की पोस्टुलेट्स दे रखा है, तो बस वो आपको ध्यान देना कि सारे राइट एंगल का मतलब क्या होता है कि एक लाइन दूसरी लाइन पे परपेंडिकुलर है। नेक्स्ट देखते हैं भाई लास्ट वाला पोस्टुलेट क्या है, ये ध्यान से समझना है भाई, यही इंपॉर्टेंट है। क्या कहा है यहां पे, इतनी बड़ी डेफिनेशन पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, बस प्यार से ध्यान से समझ लो क्या कहा है। यहां पे मान लो मैंने दो लाइन ड्रॉ कर रखी है, ये इस प्रकार से, एक लाइन हो गई ए बी, दूसरी लाइन हो गई सी डी। इनको एक अनदर लाइन PQ लाइन क्या करती है बच्चों, कट करती है। क्या करती है, एक अनदर लाइन PQ लाइन कट करती है। तो इसके अंदर जो एंगल वन है और एंगल टू है, दोनों क्या होंगे, इंटीरियर एंगल होंगे, अंदर बने हुए एंगल होंगे ना, इंटीरियर का मतलब अंदर बने हुए कोण। तो एंगल वन और एंगल टू, अगर एंगल वन प्लस एंगल टू हमारा क्या हो, लेस देन 180 डिग्री हो, लेस देन 180 डिग्री हो, तो हम कह सकते हैं कि जिस साइड भी ये इंटीरियर एंगल बने हैं ना, तो ये दोनों लाइन कहीं ना कहीं जाके आगे मिलेंगी। समझ में आई बात? अब यहां पे बात करें इधर वाले एंगल की, ये एंगल मान लिया क्या है, एंगल 3 है, और ये एंगल क्या है, 4 है। अब यहां पे क्लियरली दिखाई दे रहा है, यहां पे एंगल 3 प्लस एंगल 4 जो होगा ना, वो क्या होगा, ग्रेटर देन 180 डिग्री होगा। तो यहां पे इन लाइनों को आगे प्रोड्यूस करते जाएंगे ना, वो कभी भी नहीं मिलेंगी। जिस साइड इंटीरियर एंगल का सम 180 डिग्री से लेस होगा ना, उसी साइड वो लाइन आगे प्रोड्यूस करने के बाद एक दूसरे से मिल जाएगी। क्लियर बात, समझ में आ गई बात? यही कह रखा है इस पोस्टुलेट्स में, और कुछ भी नहीं है। यहां पे क्या कह रखा है, taken together less than two right angle. Less than two right angle का मतलब क्या है, एक राइट एंगल की वैल्यू 90 डिग्री, टू राइट एंगल की वैल्यू 180 डिग्री। कि 180 डिग्री से अगर इंटीरियर एंगल का सम लेस है तो हम कह सकते हैं कि ये दोनों लाइन आगे जाके क्या करेंगी, मिल जाएंगी। ठीक है, इसको पढ़ के भी देख लेना, अपने आप क्लियर हो जाएगी। जो मैंने बात कही है वो माइंड के अंदर सेट करनी है। कोई दिक्कत लगे तो आप कमेंट कीजिए, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी इन पोस्टुलेट्स, इन एक्सियोम्स और स्टेटमेंट्स या डेफिनेशंस के बेस पे ही हमारे क्वेश्चन है, उनको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। और ये चीजें छोटी-छोटी चीजें हैं जो कि फाइनल एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, तो आपको स्किप नहीं करनी है। ठीक है, love you students for watching this video, thanks.